नमस्कार नमस्कार, कैसे हैं? Advance school of math and science six class के लिए लेके आया है तीसरा वीडियो Chapter 1 का। तो सबसे पहले हम लोग पीछे वाले क्वेश्चन को तो आराम से कर लोगे, कोई तरह का दिक्कत तो हुआ नहीं था। यानी आज टॉपिक का नाम होगा एस्टिमेशन। एस्टिमेशन को पहले समझो, एस्टिमेशन क्या है? तो देखो, ये दादी घर है, दादी घर, और ये है नानी घर। अब तुम्हारे पास किधर जाओगे, ये चीज को समझना है, यही है एस्टिमेशन। अब देखो, ये दादी घर है और ये नानी घर है। अगर ये खूब कस के आंधी आया, बताओ, अगर तुम यहां हो यू, तो दादी घर जाओगे कि नानी घर जाओगे? बोलो दादी घर। अगर यहां पर हो तो जाओगे नानी घर। ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया। एक बार आईएएस में एक प्रश्न पूछा गया था कि आपका दोस्त डूब रहा है और आपका भाई डूब रहा है और आपको तैरने आता है, बताओ किसको बचाओगे? वहां पर भी एस्टिमेशन आएगा, जो हमसे नजदीक होगा उसको बचाएंगे। यहां पर भी यही बात है, यानी जीरो टू फोर उसको करना होगा इग्नोर, इग्नोर, और सिक्स टू नाइन में एक जोड़ना होगा। फाइव में फिफ्टी फिफ्टी का चांस, फाइव के पहले अगर इवन होगा तो इग्नोर करेंगे और फाइव के पहले ऑड होगा तो एक जोड़ देंगे। आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। दादी जी को दस कहा गया और नानी जी को बीस कहा गया, यानी दस और बीस में, यानी टेन प्लेस तक, दस तक का एस्टिमेशन निकालना है। बात समझ में आया? अब देखो कलर को मैं चेंज कर देता हूं। यहां पर तुम्हारा ग्यारह है, बारह है, तेरह है, चौदह है, पंद्रह है, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस। ये पंद्रह को बाउंड्री लाइन ले लो। ग्यारह किसके पास चला जाएगा? दस के पास। बारह भी किसके पास चला जाएगा? दस के पास। तेरह भी दस के पास, चौदह भी दस के पास, क्योंकि नजदीक यही है। अब यहां पर हम लोग देखेंगे क्या करें, उन्नीस किसके पास है? बीस के पास, अठारह, सेवनटीन, सिक्सटीन, फिफ्टीन, फिफ्टीन, फिफ्टीन में फिफ्टी फिफ्टी का चांस, फिफ्टी फिफ्टी का चांस। मैं हमेशा पेपर में जुड़ा हुआ रहता हूं। जब हम patna यूनिवर्सिटी में, patna कॉलेज में पढ़ा रहे थे, तो एस्टिमेशन का वहां पर सच्ची घटना मैं सुनाता हूं। एक किरानी वहां का दो बज के पैंतालीस मिनट में एक बच्चा थ्री साइकिल से आया, अपंग था, उसको किरानी पीएचडी का फॉर्म नहीं दिया। ठीक पांच मिनट के बाद एक स्कॉर्पियो से आया, गेट को जैसे ही खोला, फॉर्म निकल के दे दिया। मैंने बोला रुको, अभी हिंदुस्तान के कौन कौन में इसको मैं दूंगा। मैंने दिया एस्टिमेशन का। उस अपंग आदमी को समझा गया, जीरो टू फोर इग्नोर कर दो, फॉर्म नहीं दो, कुछ नहीं कर पाएगा। एक स्कॉर्पियो वाला को समझा गया कि नहीं दोगे तो कुछ कर लेगा। अंत में उस किरानी को हटा दिया गया, क्योंकि आपको यह समझना है राउंड ऑफ। यहां पर ये पंद्रह फिफ्टी फिफ्टी का चांस है, फिफ्टीन फिफ्टी फिफ्टी का चांस है। चूंकि ये ऑड नंबर है इसलिए काउंटिंग ट्वेंटी होगा। यही अगर ये बीस ये 20 और यहां 30 होता और यहां पर मीडिएटर 25 होता, ये 26, 27, 28, 29, इधर 24, 23, 22, 21, तो ये इसके पास आ जाता, ये भी इसके पास आ जाता एस्टिमेशन में, अप्रोक्स में ये भी आ जाता, ये इधर चला जाता, लेकिन 20.5 फंसता, और चूंकि ये इवन नंबर है इसलिए 20 हो जाता। ये बात को तुम्हें सीखना है दोस्तों, सीखना है। यही आगे चल के साइंस में राउंड ऑफ के नाम से जाना जाएगा, राउंड ऑफ के नाम से जाना जाएगा, लेकिन लाइफ के हिस्से में तुम्हें चॉप्ड होना पड़ेगा, टर्न अप होना पड़ेगा। क्योंकि सिद्धांत ऐसा बना दो जो लोगों को बुरा ना लगे। राउंड अप लगाओगे लोगों को बुरा लगेगा, लेकिन अपने आप को चॉप्ड लगा दोगे, यानी कहने का सेंस यह हुआ कि अगर 4 डिजिट कह रहा है तो 4 डिजिट के बाद अगर आपके फादर भी आ जाते हैं, जैसे हमारे राजा हरिश्चंद्र ने किया, ये बात को तुम्हें को सीखना चाहिए। तो जब अपने बेटे को कफन देने की बात हुआ, बोले ना मतलब ना, this is the chopped, this is the turn up. यह नहीं कि अपने परिवार के लिए कुछ और रूल है और दूसरे के लिए कुछ और रूल है। This is the round up, approximate, approximate, approximate. तो अपने हमने 10 के लिए किया, इसी ढंग से 100 के लिए करेंगे, 1000 के लिए करेंगे, 1000, 10,000, लाख, कुछ भी के लिए करते हैं। तो आप लोग एस्टिमेशन समझ चुके होंगे। फिर से एक बार कि अगर हाफ से कम रहोगे तो तुम जीरो के पास चले जाओगे, इग्नोर हो जाओगे, और हाफ से अधिक रहोगे तो एक ऐड हो जाओगे। अगर आपने 50-50 के चांस पर रहा तो तुम्हें देखना पड़ेगा कि तुम्हारा जो बगल वाला है वो इवन है कि ऑड है। अगर इवन रहेगा इग्नोर करना होगा, ऑड रहेगा एक जोड़ना होगा। यही है एस्टिमेशन। अब तुम्हारे पास यहां पर कह रहा है थाउजेंड कह रहा है, थाउजेंड के पास कह रहा है, यानी आप 100 वाले को देखेंगे, 100 वाले को देखेंगे, 100 वाले को देखेंगे, आपका काम हो जाएगा। जैसे अगर 1100 है, 1100 है, ये खींच के आ जाएगा 1000 के पास, लेकिन यही 1900 रहेगा, ये खींच के चला जाएगा 2000 के पास। कभी सोचा है? कभी सोचा है वो क्या दिया है इसके बारे में सोचो।
अगर यहां पर 1500 होगा, ये 50-50 का चांस है, इसके पहले ऑड है, ये 2000 के पास जाएगा। लेकिन यही दोस्तों अगर क्वेश्चन यहां पर 2000 है, यहां पर 3000 है और यहां पर 2500 है, ये इसके पास जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि हाफ पर होता है 50-50 का चांस, और वह 50-50 का चांस इवन होने पर हट जाता है और होने पर जुट जाता है। आगे हम लोग देखते हैं, मैथमेटिक्स को देख रहे हैं, एस्टिमेट आउटकम्स नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है से सिचुएशन में, ये भी आपका उसी टाइप से आपको करना है क्वेश्चन को। अब हम लोग to estimate sum and difference, कुछ नंबर ले लेंगे, उसको अप्रोक्सीमेट में हम लोग सम करके देखेंगे, डिफरेंस करके देखेंगे। तो यहां पर पहले हम लोग टेंस की बात करेंगे, तो यानी 10 पर करके देखते हैं। अगर आपके पास 25 है प्लस 35 है, पता है क्या होगा? पता है क्या होगा? ऐसे जनरल नहीं जोड़ रहा है, एस्टिमेशन करना है 10 प्लेस पर। ये 25 20 होगा और 35 30 होगा, और दोनों जुड़ गया, हो गया पचास, सॉरी 40 होगा, यानी दोनों जुड़ने पर 40 20 60, 60 हो जाएगा, 60 हो जाएगा। इसी ढंग से अगर हम डिफरेंस की बात करें, यहां पर 35 है माइनस 25 है, तो पहले इसकी एस्टिमेशन कर देना है, एस्टिमेशन कर देना है, तो यहां पर 40 हो जाएगा और यहां पर 20 हो जाएगा, रिजल्ट 20 हो जाएगा। मैंने 5 वाला का इसलिए बताया क्योंकि यहां पर बहुत सारे बुक में कंसेप्ट को गलत दे दिया गया है, और वो दिया है क्या, सुनो, वह दिया है 0 टू 4 छोड़ दो, 6 टू 9 में जोड़ दो। अरे 1987 को यह चेंजिंग हो गया, फाइव फिफ्टी फिफ्टी के चांस में आ गया। 5 के पहले इवन रहेगा, इग्नोर करना पड़ेगा, 5 के पहले ऑड रहेगा, एक जोड़ना पड़ेगा। याद रखना डेट 1987 में यह चेंज हो गया। इसलिए पहले जो पास्कल साहब कैलकुलेटर बनाए थे उनके एस्टिमेशन उस पर था, जीरो टू फोर इग्नोर कर दो, सिक्स टू नाइन में एक जोड़ दो। लेकिन अब कैलकुलेटर मॉडिफाई हो गया है दोस्तों, तो हम समझते हैं सम के बारे में, डिफरेंस के बारे में हम लोग समझ गए, यानी अगला मल्टीप्लाई के बारे में होने वाला है, वो भी देख लेते हैं। अगला देखो मल्टीप्लाई होने वाला है। प्रोडक्ट, प्रोडक्ट की बात करेंगे। यहां पर 22 मल्टीप्लाई 38 है। ये अगर 2 प्लस की हम बात करते हैं, 10 प्लस की बात करते हैं, ये 20 हो जाएगा और ये 40 हो जाएगा और मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये 100 हो जाएगा। क्या आपने सीखा? क्या आपने सीखा? नहीं सीखा? सीख गया, बहुत अच्छा। अब देखेंगे हमारे पास यहां 25 है और यहां 35 है। अब मल्टीप्लाई क्या होगा? तो 25 खींच के चला जाएगा 20 के पास। क्यों चला जाएगा? कभी सोचा? अरे चला जाएगा। क्यों चला जाएगा? क्योंकि फाइव फिफ्टी फिफ्टी का चांस है, 5 के पहले इवन नंबर है, या 5 के पहले बाद और नंबर है। हम समझते हैं कि प्रोडक्ट भी आप अच्छे ढंग से समझ चुके हैं। अब बात हम करेंगे क्वेश्चन का। Estimate each of the following using the general rule. पहले तो इसको जोड़ देना है और जोड़ने के बाद एस्टिमेट कर देना है। हम समझते हैं कि यहां पर जोड़ने में कोई तरह की कोताही नहीं बरती जाएगी। और 739 998 को जोड़ने के बाद यहां पर 7 ये आ जाएगा। समझते हैं अगला प्रश्न, give a rough estimate by rounding nearest 100, यानी 100 करने के लिए आपको 10 प्लेस को देखना पड़ेगा। और फिर यहां पर 10 भी कह रहा है, तो 10 कह रहा है, ये देखो ये 439 नहीं 440 हो जाएगा, और 334 नहीं 330 हो जाएगा, और अगला वाली डेटा 4020 हो जाएगा, और इसकी एडिशन कर देना है मेरे दोस्तों। 10 प्लस पर आपका हो गया। ऐसे ढंग से 100 प्लस की अगर हम बात करें तो ये वाला अंक दिखा जाएगा। ये वा-, यहां पर भी दो टाइप का होता है, एक प्रोपेगेटेड होता है और एक जनरेटेड होता है। प्रोपेगेटेड मतलब पहले इसको फिर इसको, ये बात को समझना भी जरूरी है। तो यहां पर अगली प्रॉब्लम में हम लोग चलते हैं। Estimate the following product using the general rule. ये जनरल रूल से प्रोडक्ट करना है, आराम से कर दोगे, और कुछ एग्जांपल लेके भी करना है, इसको कर लेना। आगे हम बात करते हैं यूजिंग द ब्रैकेट, यानी आगे चल के तुमको आने वाला है सिंप्लीफिकेशन। याद करो मेरे दोस्तों, गांव में अभी भी, अब तो मैं अनाज को छोड़ दिया, पहले खा देते तो उसको भी शॉर्टकट करते थे मैथमेटिक्स जैसा। कटोरा ले लिया, उसी में चावल डाला, दाल डाला, चोखा डाला, भुंजिया पापड़ सब डाल दिया, बोला ही स्वाद लगा या नहीं लगा उससे मतलब नहीं है, लेकिन मैं जल्दी से तैयार हो गया। लेकिन अब देखो वहां पर ब्रैकेट के यूर, चावल एक तरफ, कटोरी में दाल, सब्जी का अलग, भुजिया का अलग, पापड़ का अलग। अब देखोगे पानी पीने के लिए भाई गांव में अभी भी देखोगे तो लोटा, उसके बाद गिलास, चाहे जग प्लस गिलास, तो अब क्या है वो गिलास वो बोतल, वो भी हटावा खाली बोतल, यानी तुम समझ गया होगा ब्रैकेट की उत्पत्ति। तो यहां पर देखोगे क्या आज सेपरेट करने की जरूरत, ये है बोदमास। बी फॉर ब्रैकेट, ब्रैकेट होता है चार, एस को बोलते हैं अर्जेंट, रेखा कोष्ठ, small bracket, curly bracket and big bracket. यानी कहने के सेंस हुआ, जब एक को सेपरेट करना हो स्मॉल ब्रैकेट होगा, और इसके साथ कोई और जुड़ गया और उसको सेपरेट करना हो कर्ली ब्रैकेट, उसके साथ और कोई जुड़ गया बिग ब्रैकेट, और कोई काम को अर्जेंट करना है वहां पर आएगा रेखा कोष्ठ। इसका मतलब होता है अर्जेंसी, सब काम छोड़कर यही काम को करो। महाभारत में कृष्ण भगवान, उनको पता था कि कर्ण के पास वो बाण है, उसको हम भी नहीं रोक सकते, इसलिए अर्जेंट में कर्ण जैसे ही आता है, पहला दिन युद्ध करता है, दूसरा दिन बोलते हैं कि अब घटोत्कच का दिन आ गया है, क्योंकि कर्ण के उस बाण से मैं नहीं बचा सकता हूं।
अगला दिन घटोत्कच को लाते हैं और उस बाण से कर्ण घटोत्कच को मार देता है। और ये हंसते हैं, हंसते हैं तो भीम खिसिया जाते हैं, बोलते हैं कृष्ण तुम्हें नहीं ना मालूम कि मैं मेरा बेटा मारा गया है और तुम हंस रहे हो। बोले आप नहीं समझते हैं मंझले भैया, आज आप लोग महाभारत को जीत गए। वहीं पर इस्तेमाल करते हैं उस कोष्ठ को कि देवराज इंद्र ने जब कवच कुंडल मांगे थे तो उसके एवज में ये बाण दिए थे, और ये बाण को मैं भी नहीं रोक सकता, इसलिए यहां पर अर्जेंट था घटोत्कच को मरना। आप बताइए आपको अर्जुन चाहिए या घटोत्कच? भीम जी बोले हमें अर्जुन चाहिए। समझ गए होंगे बोधमास का और रेखा कोष्ठ का। ये अगला हम लोग ब्रैकेट का, यहां पर ब्रैकेट को एक्सपेंड कैसे करते हैं, आराम से एक्सपेंड कर सकते हैं, यानी उसको एक्सपेंड करने के लिए प्लेस वैल्यू का इस्तेमाल, जैसे सेवन इंटू टू ट्वेंटी फाइव है तो सेवन ब्रैकेट का इस्तेमाल टू हंड्रेड ट्वेंटी प्लस फाइव ऐसे करके मल्टीप्लाई कर देंगे। यही ब्रैकेट का क्रिया है। आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन का विंडो आ चुका है। Write the expression of the each of the following using the bracket. 4 multiply sum of the 9 and 2. 9 and 2 multiply by 4. 4 9 are 36 and 4 2 are 8. Yes, yes, yes. Divide and divide, अब आराम से तुम बना लोगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। हम्म, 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 हम्म। किसमें लगाओ दूसरा।